बताएं।
केस में फैसला हुआ है। देखिए बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे, बता दें उमेश पाल अपहरण केस में फैसला। आज एमपी एमएलए कोर्ट में अतीक अहमद की पेशी है। बता दें अतीक अहमद दोषी करार हुआ है। देखिए बड़ी खबर आप तक पहुंचा रहे, फैसला आ चुका है कोर्ट का। बता दें अशरफ अहमद भी दोषी करार दिया गया है। तो आज कोर्ट में पेशी हुई और अतीक अहमद और अतीक अहमद के भाई को दोषी करार दिया गया। एमपी एमएलए कोर्ट ने फैसला सुना दिया। देखिए बड़ी खबर आप तक लगातार पहुंचा रहे हैं, आपको जानकारी दे दे अतीक अहमद दोषी करार किया गया है। देखिए बड़ी खबर बता रहे हैं, आपको जानकारी दे दे इस वक्त की बड़ी खबर, अहम जानकारी, उमेश पाल अपहरण केस में फैसला आ गया है। आपको बता दें एमपी एमएलए कोर्ट ने बड़ा फैसला सुनाया है, अतीक अहमद दोषी करार। इस वक्त की बड़ी खबर है, अहम जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। वही जानकारी दे दे अतीक अहमद का भाई भी अशरफ भी दोषी करार पाया गया है। तो कोर्ट ने फैसला सुना दिया है, एमपी एमएलए कोर्ट ने फैसला सुनाया है। तो देखिए इस वक्त की बड़ी खबर, अहम जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। देखिए इस वक्त की बड़ी खबर, अहम जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं। बता दें अतीक अहमद दोषी करार किया गया है। बड़ी खबर, अतीक अहमद दोषी करार किया गया है। बता दें उमेश पाल अपहरण केस में आज एमपी एमएलए कोर्ट ने फैसला सुनाया है। एमपी एमएलए कोर्ट ने अतीक अहमद को दोषी करार दिया है। बड़ी खबर आप तक लगातार पहुंचा रहे हैं, आपको जानकारी दे दे 2006 का यह मामला है जब उमेश पाल का अपहरण किया गया था और आज उसी पूरे मामले पर एमपी एमएलए कोर्ट ने फैसला सुनाया है। फैसला सुनाते हुए अतीक अहमद को दोषी करार दिया गया है। अतीक अहमद के भाई अशरफ को भी दोषी करार दिया गया है। देखिए बड़ी खबर, अहम जानकारी आप तक लगातार पहुंचा रहे हैं। आपको जानकारी दे दें पहली बार यह है जब अतीक अहमद पर सजा सुनाई गई है। माफिया अतीक अहमद पहली बार अदालत में आज सजा सुनाई गई है। इसके पहले भी अतीक दर्जनों भर मुकदमे जो है अतीक पर दर्ज किए गए थे, लेकिन अभी तक किसी भी मामले पर सुनवाई नहीं हुई थी। आपको बता दें आज एमपी एमएलए कोर्ट ने यह बड़ा फैसला लिया है। अतीक अहमद और भाई अशरफ अहमद को दोषी करार दिया गया है। उमेश पाल अपहरण मामले पर आज एमपी एमएलए कोर्ट ने बड़ा फैसला सुनाया है। तो देखिए आप तक लगातार खबर पहुंचा रहे हैं। इस वक्त की बड़ी खबर, अतीक अहमद से जुड़ी हुई माफिया अतीक अहमद को सजा सुनाई गई है। तो उमेश पाल अपहरण केस में बड़ा फैसला कोर्ट की तरफ से सुनाया गया है। एमपी एमएलए कोर्ट ने बड़ा फैसला लिया है, अतीक अहमद दोषी करार पाया गया है। तो देखिए बड़ी खबर आप तक लगातार पहुंचा रहे हैं, आपको जानकारी दे दें आज कोर्ट ने सुनवाई किया है। मामला देखिए आपको बता दें 25 जनवरी 2005 का है जब विधायक राजू पाल धूमनगंज इलाके में देखिए उनकी हत्या भी की गई थी। वहीं आपको ये भी जानकारी दे दें कि उस दौरान तमाम तरह की बातें भी सामने आई थी। वहीं अपहरण मामले पर आज एमपी एमएलए कोर्ट ने फैसला सुनाया है। तो बड़ी खबर आप तक लगातार पहुंचा रहे हैं, अतीक अहमद दोषी करार पाया गया है। देखिए बड़ी खबर, अहम जानकारी आप तक लगातार पहुंचा रहे हैं।
अतीक अहमद के भाई अशरफ को भी एमपी एमएलए कोर्ट ने दोषी पाया है। मुश्किलें जो है अतीक अहमद की बढ़ गई हैं। अतीक अहमद को दोषी करार दिया गया है कोर्ट की तरफ से। तो देखिए बड़ी खबर, अहम जानकारी आप तक पहुंचा रहे हैं लगातार। राघवेंद्र पांडे ज्यादा जानकारी के साथ ब्यूरो चीफ हमारे साथ जुड़ गए। राघवेंद्र, देखिए अभी तक इंतजार यही था कि कोर्ट क्या कुछ फैसला सुनाता है। कोर्ट ने फैसला सुना दिया है, दोषी करार हुए हैं अतीक और अशरफ भी।
अतीक अहमद को लेकर बहुत बड़ी खबर आई है।
जी।
अतीक अहमद को दोषी करार दिया गया, उसके साथ जो 10 लोग, सभी जो 10 लोग थे सभी को दोषी करार दिया गया है। फैसला अभी नहीं आया है कि उनको आगे किस तरह का दंड है, जुर्माना क्या लगेगा, उससे आगे आएगा। लेकिन ये बहुत बड़ी खबर है, कोर्ट के हवाले से दोषी करार दिया गया है। और जैसा कि शंका हो रही थी कि 100 से अधिक मामले इसके ऊपर चल रहे हैं, हत्या हो, अपहरण हो, इन सब संगीन धाराओं में इसके ऊपर केस भी थे, तो निश्चित तौर से उसको उसी तरह से उसको सजा सुनाई गई है। आगे देखते हैं कि इसकी सजा का मतलब कि क्या होता है, आगे साल क्या होता है, जुर्माना क्या होता है, उसकी सबकी नजर रहेगी। लेकिन फिलहाल अतीक अहमद को लेकर बहुत बड़ी खबर सामने निकल कर आई है।
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए उमेश पाल अपहरण केस में आज एमपी एमएलए कोर्ट ने बड़ा फैसला सुनाया है। और अभी हाल ही में देखिए हमने भी देखा कि राजू पाल के हत्या के गवाह उमेश पाल का भी हत्या किया गया, जिसमें अतीक अहमद के तमाम गुर्गों की गिरफ्तारी हो चुकी है। अभी तमाम ऐसे लोग हैं जो भी फरार चल रहे हैं। और देखिए राघवेंद्र, ये बड़ा फैसला है। और ऐसे में देखिए आपसे ये भी समझना चाहूंगी कि किन धाराओं में ये जो फैसला है किया गया है, क्या उम्र कैद की सजा सुनाई गई है, क्या कुछ कहा गया है कोर्ट की तरफ से, फैसले में क्या कुछ बात सामने आई है राघवेंद्र?
देखिए अभी जो 16 साल पुराना मामला था, यही राजू पाल के मामले में उसका अपहरण किया गया था।
जी।
खैर राजू पाल की तो हत्या हो चुकी है, लेकिन जो राजू पाल की जो पत्नी है वो इस पूरे मामले को 16 साल से लड़ रही थी और आज जाकर ये जो सुनवाई की जो घड़ी आई है।
जी।
40 दशक से इसका अपराध रहा है अतीक और अतीक के परिवार का, अतीक के भाई का। पूरे उस पूर्वांचल के समय में पूरा एक खौफ का एक माहौल था, लेकिन इस तरह से अपहरण के मामले में ये पूरी सजा का है वो ऐलान हुआ है। आगे जो बताया जाएगा कि सजा क्या होगी, उसको उम्र कैद दिया जाएगा कि उसको फांसी की सजा होगी या उस पर जुर्माना कितना होगा, क्योंकि इस पूरे अपहरण के मामले में जो 10 लोग थे सभी लोग दोषी करार दिए गए। ये सबसे बड़ी बात है कि सब दोषी करार दिए गए, क्योंकि पुलिस को भी यही उम्मीद थी कि इसका जिस तरह से अपराध है, 100 अपराधों में इसका नाम है, तो इसको कोर्ट छोड़ेगा नहीं।
जी
हुआ वही, कोर्ट ने इसको अभी दोषी करार दिया गया है। सजा क्या है वो आने वाले समय में वो भी सामने आ जाएगा। फिलहाल सबसे बड़ी खबर कोर्ट के हवाले से एमपी कोर्ट से ये निकल कर आई है, इसको दोषी करार दिया गया है। और उत्तर प्रदेश की पुलिस ने उमेश पाल हत्या मामले में भी एक एप्लीकेशन मूव करने की पूरी तैयारी की है। उसमें भी इसको लेकर के इससे पूछताछ होगी, क्योंकि तमाम तरह के जो तथ्य हैं वो सामने निकल के आए हैं कि जो मास्टरमाइंड है, जेल में बैठ के अतीक ने पूरी प्लानिंग की, जेल में बैठ के अशरफ ने प्लानिंग की, उसकी जो बीवी है शाइस्ता परवीन उसने प्लानिंग की, बच्चा तो अभी उसका जो असद है बेटा जो फरार ही है, और 4 बच्चे उसके पुलिस के गिरफ्त में है, यानी कि 2 जेल में है, 2 बाल गृह में है। तो इस तरह से पूरा परिवार पुलिस के शिकंजे में है।
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए पूरा परिवार जो है पुलिस के शिकंजे पर है और आज अतीक अहमद के भाई अशरफ और अतीक अहमद को भी एमपी एमएलए कोर्ट ने सजा सुनाया है। और ऐसे में देखिए राघवेंद्र माफिया से राजनेता बना अतीक अहमद के नाम 1985 से लेकर देखिए अभी तक 100 से ज्यादा मामले जो है केस इस पर दर्ज है, जबकि 50 मामलों के विचाराधीन है और 12 अन्य मामले में ये बरी हो चुका है। और वही देखिए जबकि 2 मामले 2004 में जो आए थे सामने, उसमें समाजवादी पार्टी ने उसे वापस ले लिया था, लेकिन अब जो मुश्किलें हैं अतीक अहमद की लगातार बढ़ रही है। वहीं अगर उमेश पाल हत्याकांड की बात करें तो उसमें भी जितने इसके शूटर सामने आए हैं, जो वीडियोस निकलकर सामने आए हैं, एक के बाद एक उत्तर प्रदेश की पुलिस जो है धरपकड़ कर रही है। और ऐसे में अब खोजबीन जो है राघवेंद्र शाइस्ता परवीन की भी की जा रही है, क्योंकि ये भी बताया जा रहा है कि जब शाइस्ता परवीन जो है वो पुलिस के हत्थे चढ़ेंगी तो तमाम बड़े खुलासे भी हो सकते हैं, क्योंकि वो वीडियो में देखा गया था कि पहले शूटर से वो मिली भी थी।
निश्चित तौर से ये बड़ी खबर है। इस घटना के बाद जो आज इसको दोषी करार दिया गया है, इसके बाद परवीन पर शिकंजा बहुत तेजी से कसेगा और इसके बेटे पर तो पुलिस पहले से ही उसको ढूंढ रही है। देखिए यहाँ पे जो मामला यह है कि ये अतीक अहमद जो है ये 5 बार विधायक रहा है, एक बार सांसद रहा है।
जी। हम्म
विधायक सांसद होते हुए 100 मामले हुए। अगर ये कहीं विधायक सांसद में होता, सिर्फ अपराधी होता, तो इसकी जो फेहरिस्त है वो अपराधों की वो तो कम से कम सैकड़ों हजारों में होती।
हम्म हम्म
वो विधायक सांसद होते हुए 100 अपराध हुए, क्योंकि सरकारें रही हैं, विभिन्न मतों की सरकारें रही हैं, उन्होंने इसका बहुत हेल्प किया है, क्योंकि समाजवादी पार्टी की भी सरकार रही, वहीं पे विधायक भी रहा है, सांसद रहा है, तो बहुत सारे केसेज दर्ज नहीं किए गए, बहुत सारे केसेज इसके ऊपर से हटा लिए गए।
जी।
इतना सब कुछ करने के बाद भी 100 केसेज का मामला अभी तक इसके ऊपर चल रहा है। तो ये बहुत बड़ी खबर है कि अपहरण के मामले में आज राजू पाल नहीं है इस दुनिया में, लेकिन राजू पाल के मामले में जो इन लोगों ने ये वारदात को अंजाम दिया था, अपहरण किया था, उस मामले में सभी जो 10 लोग षड्यंत्रकारी थे उन सबको दोषी करार दिया है एमएलए कोर्ट ने।
जी
और इसके बाद अब सजा का ऐलान भी जल्द हो जाएगा। और साथ ही उत्तर प्रदेश पुलिस उमेश पाल हत्याकांड के मामले में भी इनसे पूछताछ करने के लिए परमिशन मांग रही है कोर्ट से, और जैसे ही उसको अगर परमिशन मिलेगा तो उस वाले मामले में भी इनसे पूछताछ होगी, बातचीत होगी। क्योंकि जो लोग पकड़े गए हैं, दर्जनों लोग इस मामले में पकड़े गए हैं उमेश पाल मर्डर केस में, और उन सब ने ये बताया है कि चाहे वो शाइस्ता हो, चाहे वो अतीक का बेटा हो जो फरार है, चाहे वो अशरफ हो उसका भाई जो बरेली जेल में था, या अतीक अहमद जो साबरमती जेल में था, कहीं न कहीं लोगों की बातचीत होती थी।
जी जी
ये लोग अपने रसूख का इस्तेमाल, धनबल का इस्तेमाल करके फोन से बात करते थे, जेल में सारी सुविधाएं लेते थे। तो तमाम तमाम चीजों को जो आधार पुलिस ने जो बनाया है, उससे कहीं न कहीं बड़ी सफलता आने वाले समय में और मिलेगी पुलिस को।
जी बिल्कुल बिल्कुल राघवेंद्र, देखिए आज तो अपहरण मामले पर कोर्ट ने फैसला सुनाया है और ऐसे में आने वाले दिनों में भी फैसला सुनाया जा सकेगा, क्योंकि उमेश पाल हत्याकांड में भी अब अतीक अहमद ही है, नाम भी सामने आया है, वहीं उनकी बीवी की भी तस्वीर उस कैमरे में कैद हुई है और फिलहाल जो पुलिस है पूरी छानबीन कर रही है। अब देखना होगा कि उस मसले पर कोर्ट क्या कुछ फैसला सुनाता है। फिलहाल आप नजर बनाकर रखिएगा, जो भी जानकारी होगी दर्शकों तक जरूर पहुंचाएंगे। फिलहाल आपका बहुत शुक्रिया करूंगी राघवेंद्र जानकारी देने के लिए। और यहां रुकेंगे।